आज हम सीखेंगे वक्र। क्या आपने पेंसिल से कागज़ पर कोई चित्र बनाने की कोशिश की है? यदि नहीं की होगी तो करके ज़रूर देखिए। कई बार जब हम कोई चित्र बनाते हैं तो कोई आकार बनाने के लिए सीधी और टेढ़ी मेढ़ी रेखाएँ खींचते हैं। अक्सर ऐसी रेखाएँ कागज़ से बिना पेंसिल उठाए बनाई जाती है, जैसे यहाँ हमने एक पेड़ बनाया है। इसी तरह हम पर्वत, बादल, झरना, रास्ता इत्यादि बनाएँगे। कागज़ से बिना पेंसिल उठाए बनाई गई सीधी और टेढ़ी रेखाएँ वक्र यानी कर्व कहलाती है। हालाँकि वक्र शब्द का अर्थ सीधा नहीं, यानी कि टेढ़ी मेढ़ी रेखा है। लेकिन ज़रूरी नहीं वक्र हमेशा एक टेढ़ी मेढ़ी रेखा ही हो। अगर कागज़ से बिना पेंसिल उठाए एक सीधी रेखा बनाई जाए तो यह भी एक वक्र ही कहलाती है। अब इन वक्रों को देखें, क्या आप बता सकते हैं इनमें क्या अंतर है? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं, ये वक्र स्वयं को नहीं काटते हैं, जबकि ये वक्र स्वयं को काटते हैं। जब कोई वक्र स्वयं को नहीं काटती तो उसे हम सरल वक्र यानी सिंपल कर्व कहते हैं। अगर वक्र स्वयं को काटती है तो वह एक सरल वक्र नहीं है। कुछ वक्र एक स्थान से शुरू होकर पुनः उसी स्थान पर समाप्त होते हैं, यानी कि इनका प्रारंभिक बिंदु या अंतिम बिंदु नहीं होता, यानी कि इसके सिरे मिले हुए होते हैं। ऐसी वक्र जिसके सिरे मिले हुए होते हैं, एक बंद वक्र यानी क्लोज कर्व कहलाती है, जैसे यहाँ ये सभी बंद वक्र हैं। यदि हम इस वक्र को देखें तो हम पाते हैं कि यह एक बिंदु से शुरू होता है और दूसरे बिंदु पर समाप्त होता है, यानी कि इसके सिरे मिले हुए नहीं हैं। ऐसी वक्र जिसके सिरे मिले हुए नहीं होते, एक खुली वक्र यानी ओपन कर्व कहलाती है। ऐसी वक्र का शुरुआती बिंदु और अंतिम बिंदु अलग होता है, जैसे यहाँ ये सभी खुली वक्र हैं। क्या आप दी आकृतियों में से खुली वक्र और बंद वक्र की पहचान कर पाएँगे? प्रयास कीजिए। यहाँ आकृति ए, सी और ई में दर्शाई गई वक्र बंद वक्र है, क्योंकि इनके सिरे मिले हुए हैं, जबकि अगर हम आकृति बी, डी और एफ़ को देखें तो इनके सिरे मिले हुए नहीं हैं, इसलिए ये सभी खुली वक्र हैं। बंद वक्र की बात करें तो इनके तीन भाग होते हैं, वक्र के अंदर का भाग, वक्र का भाग और वक्र के बाहर का भाग। वक्र के अंदर का भाग कहलाता है वक्र का अभ्यंतर यानी इंटीरियर। वक्र के बाहर का भाग कहलाता है वक्र का बहिर्भाग यानी एक्सटीरियर और वक्र का भाग कहलाता है वक्र की परिसीमा यानी बाउंड्री। वक्र के अभ्यंतर और उसकी परिसीमा को मिलाया जाए तो साथ में वे वक्र का क्षेत्र यानी रीजन कहलाते हैं। अब आपको वक्र की समझ बन गई होगी।
तो आज हमने सीखा वक्र। अगले वीडियो में देखेंगे इनसे संबंधित कुछ मजेदार उदाहरण।